रीडिंग कंपेन के अंदर हम लोग अपने स्टूडेंट्स की मोहल्ला पाठशाला में आए हैं, लाइब्रेरी की बुक्स अपने स्टूडेंट्स के लिए, ताकि हमारे बच्चे जो हैं वो रीडिंग से बिल्कुल वंचित ना रह पाएँ और बुक्स में उनका इंटरेस्ट बना रहे। देखिए, हम अपनी लाइब्रेरी की कुछ बुक्स लेकर आए हैं। बहुत अच्छी अच्छी बुक्स हैं, बच्चों को भी मन कर रहा है पढ़ने का, दूर हैं, लेकिन हम उनको विद्यालय से जो या एजुकेशन से वंचित नहीं होने देंगे। सबसे पहले कौन पढ़ेगा? सबसे पहले कौन पढ़ेगा?
मैम हम पढ़ेंगे।
आप पढ़ोगे। बेटा, क्या नाम है आपका?
सोनाक्षी मौर्य।
सोनाक्षी। स्कूल का नाम?
प्राथमिक विद्यालय मोहनपुर सेकंड।
हाँ जी, बहुत अच्छा। कौन सी उठाओगे बुक? कौन सी पढ़ना चाहोगे बेटा?
मैम तबला।
तबला। ले आओ, इधर ले आओ तबला। तबला कभी देखा है आप लोगों ने?
यस मैम.
कैसा होता है?
Ma'am
बजाने बजाया है कभी? हाथ उसके ऊपर लगा के बजाया? नहीं बजाया, कोई बात नहीं, चलो पढ़ो।
पापा बबली ती, ती, जीत।
जीत। कितने लोग हैं इसके अंदर पिक्चर में?
मैम तीन।
तीन लोग। पढ़ो बेटा।
यह जीत के पापा हैं। इनके इनके पास एक तबला है। जीत के पापा बहुत
अच्छा।
अच्छा तबला बजाते हैं। जीत को पापा का तबला बजाना बहुत पसंद है। जीत का मन भी तबला बजाने का को करता है। पापा तबले को हमेशा हमेशा अलमारी में बंद
रखते।
रखते हैं अलमारी में हम लोग और क्या चीज़ें बंद रखते हैं?
रखते हैं। मैम कपड़े।
मैम कपड़े कपड़े मैम
कपड़े और पैसे।
पैसे।
वेरी गुड।
पैसे।
बहुत जो हमारी इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, जो भी बहुत हमारे लिए महत्वपूर्ण होती है, उसको रखते हैं।
यस मैम
क्यों?
मैम क्योंकि खो ना
क्योंकि मैम कोई
कोई उसको ले ना जाए या कोई चोरी ना कर ले
जाए।
कोई चोरी ना कर
उसको। तो उसका मतलब जीत के पापा के लिए तबला बहुत ज़्यादा हाँ इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण रहा होगा।
अच्छा लगता था।
चलो,
पापा कहते कहते हैं कि वह जीत को तबला बजाना सिखाएँगे। उसा के उसके बंद उसके बाद जीत को तबला मिलेगा।
उसके बाद मिलेगा। जब कोई चीज़ सीख जाओगे, साइकिल सीख जाओगे तभी मिलेगी, तबला सीख जाओगे तभी मिलेगा,
जीत के स्कूल की छुट्टियाँ हो गई थीं। वह सुबह बहुत खुश था। जीत ने सोचा कि वह रोज सुबह देर तक सोएगा।
सोएगा।
उससे उसे सुबह जल्दी उठकर नहाना भी नहीं पड़ेगा।
पड़ेगा।
कुछ दिनों तक जीत खूब सोया।
सोया।
वह दिन दिन भर खेलता था। कहानियों की किताबों पढ़ पढ़ता था। रात को जल्दी सो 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 जाता था।
जाता।
इन इन सबसे सबसे जीत का मन जल्दी ही ऊब गया।
सबसे
पापा ने देखा कि जीत
उबा
उबा
उबा हुआ लगा लग रहा था।
लग रहा था।
पापा ने उससे आ, अपना पुराना तबला दे दिया।
अपना
जीत तबला पकड़
पाकर
पाकर बहुत
पाकर बहुत खुश हुआ। पापा ने जीत को तबला सिखाना सिखाना शुरू किया।
सिखाया। सिखाना शुरू
उन उन्होंने उन्होंने जीत को तबले की एक पहली ताल सिखाई।
उन्होंने ताल सिखाई।
जीत
जीत दिन भर यह ताल बजाता रहा।
जीत दिन भर यह ताल बजाता रहा।
ना धिन धिन ना धिन धिन ना।
ना धिन धिन ना ना धिन धिन ना। ये तबले की एक ताल है।
जीत रात को तबला अपने अपने पास रख रखकर
अपने पास
रखकर वह वह सपने भी पहली
वह वह सो सपने में भी पहली ताल बजाता रहा। जीत दिन
नींद।
नींद पहली ताल बोलता ही रहा।
नींद में पहली ताल बजा बोलता बोलता भी रहा।
ना धिन धिन ना धिन ना धिन धिन।
ना धिन धिन ना धिन धिन। सुबह होते।
अब ये किताब पढ़ना कैसा लग रहा है आपको?
मैम अच्छा।
अच्छा लग रहा है है ना? तो ये रीडिंग कैंपेन में आते हो आप लोग और हम लोग कोशिश करेंगे कि रोज़ हम कुछ ना कुछ कहानियों की किताबों को पढ़ें ताकि हम लोग पढ़ाई से दूर ना हों।
पढ़ेंगे।
ठीक है, थैंक यू बेटा।